So hello and welcome back मेरे देश के प्यारे भविष्यों। थर्ड चैप्टर करंट इलेक्ट्रिसिटी का थियरी पोर्शन हो चुका है ख़त्म। आज डिस्कस करने जा रहे हैं Numericals, ठीक है। तो मेरे ख्याल से मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा हूँ कि आपको सारे फॉर्मूलाज याद हैं और थियरी के कॉन्सेप्ट्स क्लियर हैं। अगर थियरी के कॉन्सेप्ट्स क्लियर नहीं है, फॉर्मूलाज पता नहीं है, तो न्यूमेरिकल में मज़ा नहीं आएगा यार। देखो समझ तो जाओगे थोड़ा बहुत है, डायरेक्टली मैं बताऊंगा ये फॉर्मूला है, वैल्यू डालूंगा, सॉल्व कर दूंगा, समझ में आ जाएगा, कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन प्रॉब्लम ये है कि आप फिर दोबारा खुद जब सॉल्व करोगे, इस कॉन्सेप्ट्स को आपसे समझा नहीं होगा, वैल्यूज चेंज करके या थोड़ा सा ट्विस्ट करके पूछा जाएगा, आप ढेर हो जाओगे, तो कोई मतलब नहीं है। कॉन्सेप्ट्स क्लियर करो फिर न्यूमेरिकल समझो, ठीक है। रट्टा नहीं मारना यार, रट्टा मार के कोई मजा नहीं आता है, ठीक है। तो ठीक है, बातें करते हैं बंद और लेट्स स्टार्ट द टॉपिक। तो मेरे पास आ गई है ये चमचमाती हुई, चमचमाती तो नहीं है, पुरानी हो गई है, टेक्स्ट बुक एनसीईआरटी की, जिसमें, अ, आप भी तो लेके बैठे होगे मेरे ख्याल से, है ना, नोटबुक और पेन लेके बैठे हो, साथ में ये टेक्स्ट बुक लेके बैठे होगे, अच्छी बात है अगर लेके बैठे हो तो। ओके, क्वेश्चन नंबर 1 है, 3.1। The storage battery of a car has an EMF of 12 volt. Car की स्टोरेज बैटरी का ईएमएफ है 12 वोल्ट, ठीक है, EMF. If the internal resistance of battery is 0.4 ohm, R है 0.4 ohm, small r, internal resistance. बोला है what is the maximum current that can be drawn from the battery. इस बैटरी से आप मैक्सिमम कितना करंट ड्रॉ कर पाएंगे, मैक्सिमम कितना। अब बच्चों नॉर्मली हमको ये पता है कि अगर हम किसी सेल या बैटरी से एक्सटर्नल सर्किट कनेक्ट कर दें जब, ठीक है, तो उस केस में ये जो ईएमएफ सप्लाई, जो मतलब ये बैटरी जो है वो ईएमएफ नहीं सप्लाई कर पाती, टर्मिनल वोल्टेज सप्लाई करती है, ठीक है, ओके। इस बैटरी का अपना खुद का एक इंटरनल रेजिस्टेंस यहां पर दिया हुआ है हमको, ठीक है। अच्छा, अब अगर आपका लोड जो है उस लोड का रेजिस्टेंस है आर, ठीक है, इस लोड का रेजिस्टेंस है आर, करंट ऐसे गया, ये पूरा सीरीज में एक ही कनेक्शन है, ठीक है, सीरीज में करंट जाके आएगा। मान लो करंट की वैल्यू कितनी है, आई है, तो ये करंट आपको कैसे मिलेगा, कैसे मिलेगा? आई का फॉर्मूला होता है क्या, वी बाई आर, ऐसे ही मिल जाएगा ना आपको। वी की जगह पर यहां पर क्या यूज करेंगे, ईएमएफ यूज करेंगे, है ना, अपॉन आर, आर यानी कि पूरा आर, पूरे सर्किट का आर, है ना, पूरे सर्किट का आर आप कैसे ले सकते हो, ये सीरीज में है ना, है ना। पर क्या बोला है, maximum current. Battery maximum current तब सप्लाई कर सकती है जब उसका करंट किसी और लोड में जा रहा है और उस लोड का रेजिस्टेंस जीरो हो, ठीक है, समझ में आ रहा है। मतलब एक्सटर्नल लोड लेना ही नहीं है आपको, ठीक है। तो मैक्सिमम करंट आपको कब मिलेगा पता है, जब आप सेल के ईएमएफ को इंटरनल रेजिस्टेंस से डिवाइड कर दो, यही आपका मैक्सिमम करंट है। V equals to I R होता है ना फॉर्मूला, V क्या होता है पोटेंशियल, तो वहाँ पर आपका ईएमएफ आ जाएगा I into small are, ठीक है। तो यहाँ से I मिल जाएगा एप्सिलॉन या E बाई आर, समझ में आ गया। मैक्सिमम करंट बोला है, ठीक है। तो मैक्सिमम करंट, अगर ये रेजिस्टेंस की कुछ भी वैल्यू हुई ना बच्चों, अगर इसकी कुछ वैल्यू हुई तो देखो इसका ये सीरीज में है, है ना, तो ओवरऑल रेजिस्टेंस आपका आर प्लस स्मॉल आर हो जाएगा। तब उस केस में आर प्लस स्मॉल आर से आप डिवाइड करोगे तो करंट कम मिलेगा, है ना। अपने को मैक्सिमम पॉसिबल करंट बोला है, तो मैक्सिमम पॉसिबल करंट यही है कि सबसे कम रेजिस्टेंस रखा जाए। तो सबसे कम रेजिस्टेंस पॉसिबल, सेल का रेजिस्टेंस हम निकाल नहीं सकते भाई, है ना, जो बाहर का रेजिस्टेंस है वही निकाल दो, ठीक है। तो है तो नन्हा सा एग्जाम्पल, डायरेक्टली फॉर्मूला डाल के आंसर आ जाता है, लेकिन कॉन्सेप्ट समझना जरूरी है, ठीक है, क्योंकि अगर कभी भी घुमाया ट्विस्ट किया तो अपने ढेर ना हो। क्लियर है? ओके, तो एप्सिलॉन है हमारा बारह ई एम एफ और आर कितना है हमारा पॉइंट फोर, ये पॉइंट हटाएँगे ऊपर कर देंगे दस, ये हो जाएगा फोर थ्री जार, तो कितना आएगा थर्टी एम्पियर। तो तीस एम्पियर करंट मैक्सिमम आपका सेल या बैटरी सप्लाई कर सकता है इस केस में, ठीक है। चलें क्वेश्चन नंबर टू पर। क्वेश्चन नंबर टू जो है हमारा वो कहता है, क्या कहता है सुनते हैं। A battery of EMF 10 volt and internal resistance 3 ohm। दूसरी बैटरी लिए, इसका ईएमएफ है 10 वोल्ट और इसका इंटरनल रेजिस्टेंस है कितना 3 ohm. Is connected to a resistor, एक दूसरे रेजिस्टर को कनेक्ट कर दिया गया है। If the current in the circuit is 0.5 ampere, circuit में जो करंट है वो 0.5 एम्पियर है। What is the resistance of the resistor, तो वो जो रेजिस्टेंस, जो रजिस्टर लगाया है जिसको कनेक्ट किया गया उसके साथ, उसका रेजिस्टेंस निकालना है आपको। And what is the terminal voltage of the battery when the circuit is closed, terminal voltage भी चाहिए आपको। मतलब ये सर्किट कैसा हुआ, फिर से देखो, ये आपका सेल या बैटरी, ठीक है, इसका इंटरनल रेजिस्टेंस स्मॉल are, इसको बोला है एक्सटर्नल रजिस्टर से कनेक्ट किया है आर। मैक्सिमम करंट जब ड्रॉ कर रहा था तो ये आर हमने जीरो लिया, मतलब हमने किसी रजिस्टर से उसको कनेक्ट ही नहीं किया था, ठीक है। इस बार एक एक्सटर्नल रजिस्टर कनेक्ट कर दिया है, इसी का रेजिस्टेंस चाहिए आपको, ऐसा पूछा है। करंट दिया हुआ है आपको, कितना करंट जा रहा है सर्किट में, पॉइंट फाइव एम्पियर, ईएमएफ भी दिया हुआ है आपको। अब यार क्या है, सिंपल सी तो बात है, मैंने पहले ही बता दिया आपको, क्या बता दिया पिछले क्वेश्चन में तो मैंने आपको बता दिया ना, आर इक्विवेलेंट पहले निकाल लो, तो चलो सर्किट का पूरा रेजिस्टेंस, ये पूरा सीरीज में है ना, तो आर इक्विवेलेंट कितना आएगा आपका, आर प्लस स्मॉल आर, दो रजिस्टर्स हैं इस सर्किट में, है ना। इस हिसाब से आपका आई कितना होना चाहिए, E by R plus small R, ठीक है। तो यहाँ से ई मिलेगा, सॉरी ई नहीं चाहिए, क्या चाहिए हमको, आर चाहिए ना, तो देखो ये R plus small R is E by I, ठीक है। तो R plus small R is E कितना है आपका दस, और आई कितना है आपका? पॉइंट फाइव है, तो पॉइंट हटाएंगे यहाँ दस हो जाएगा, ये कटेगा टू हो जाएगा, यानी कि आर प्लस स्मॉल आर हो जाएगा आपका ट्वेंटी, तो कैपिटल आर हो जाएगा आपका ट्वेंटी माइनस स्मॉल आर, तो ट्वेंटी माइनस स्मॉल आर की वैल्यू कितनी है? थ्री ओम्स है, तो टोटल कितना आएगा? सेवनटीन ओम आएगा, आएगा रजिस्टर का वैल्यू, इस रेजिस्टेंस का, सॉरी इस रजिस्टर का रेजिस्टेंस सेवनटीन ओम आएगा। अब आपको साथ साथ टर्मिनल वोल्टेज भी पूछा है, ठीक है। टर्मिनल वोल्टेज का फॉर्मूला क्या है? V T is E minus I into R. कौन सा आर? इंटरनल रेजिस्टेंस है ना। तो ई कितना था आपका? दस वोल्ट था, माइनस आई कितना है आपका? आई कहाँ गया भाई? पॉइंट फाइव था ना, कहाँ गया? ये रहा point five into small R कितना है आपका? थ्री। तो ten minus point five into three कितना होगा? वन पॉइंट फाइव, तो आएगा कितना? एट पॉइंट फाइव ना, eight point five five nine, okay हाँ एट पॉइंट फाइव वोल्ट, ये टर्मिनल वोल्टेज, ठीक है। तो जो टोटल करंट आपने लिया, सर्किट कितना करंट सेंड कर सकता है, कितना करंट सेंड कर रहा था वो पॉइंट फाइव एम्पियर ये बोला है, तो point five ampere current send कर रहा था, उस हिसाब से हमने यहाँ एक चीज ध्यान दो, जब आप करंट फाइंड कर रहे थे, करंट का फॉर्मूला आपने E by R plus R लगाया है, ठीक है, पूरा ईएमएफ यूज किया है आपने करंट के लिए, ठीक है, पर पोटेंशियल कम सप्लाई हो रहा था, ठीक है, पोटेंशियल। अब देखो आई तो इतना ही जाएगा, अब इसको मैं कैलकुलेट करके बता दूं कि कैसे सही है। देखो आप लगाओ आई इंटू are की वैल्यू कितनी आएगी, आई इंटू are की वैल्यू, आई कितना है आपका, आ, आ, कितना पॉइंट फाइव, राइट, और आपका आर कितना आया था यहाँ पर, सेवनटीन आया था ना, ओके, तो सेवनटीन इंटू पॉइंट फाइव कितना आएगा आपका, एट पॉइंट फाइव आएगा, और आई इंटू स्मॉल आर लगा दो कितना आएगा आपका, पॉइंट फाइव इंटू are का वैल्यू थ्री, तो वन पॉइंट फाइव। देखो टोटल मिलाकर आपका कितना आ गया, दस वोल्ट आया, दस वोल्ट आया, और सेल कितने का था, दस वोल्ट का था, है ना, मतलब सेल ने दस वोल्ट भेजा, ठीक है, तो वो दस वोल्ट में से आठ पॉइंट पांच वोल्ट यहां पर डिसिपेट हुआ, यहां पर पोटेंशियल ड्रॉप मिला, और वन पॉइंट फाइव वोल्ट का पोटेंशियल ड्रॉप यहां पर मिला, है ना। तो दोनों पोटेंशियल जुड़ के दस वोल्ट होता है, दस वोल्ट गया उसमें से आठ पॉइंट पांच यहां और एक पॉइंट पांच यहां ड्रॉप होता है। क्लियर है, समझ में आ रहा है क्या कह रहा हूं मैं, पक्का? अच्छा, तो अगर आपको करंट निकालना है, अगर आपको सेल का ईएमएफ दिया है और बोला है कि करंट निकालो, ठीक है, तो उस केस में आप ईएमएफ को ही ओवरऑल रजिस्टर से डिवाइड करोगे, ठीक है, ईएमएफ को ही टोटल रेजिस्टेंस से डिवाइड करोगे तो आपको टोटल करंट मिलेगा, और वो करंट, ठीक है, यहां गुजरेगा तो इसके साथ मल्टीप्लाई होकर जितना पोटेंशियल ड्रॉप मिलता है यहां ड्रॉप करेगा, सेल के इंटरनल रेजिस्टेंस में कुछ ड्रॉप करेगा, लेकिन करंट तो ईएमएफ पे ही मिलेगा। क्लियर है, याद रहेगा पक्का? और वो टर्मिनल वोल्टेज अलग से निकाल लिया। चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री पे। क्वेश्चन नंबर थ्री पॉइंट थ्री में बोला है दो क्वेश्चन है। अच्छा, A three resistors one ohm, two ohm and three ohm are combined in series, what is the total resistance of the combination. अरे यार ये भी कोई सवाल है।
One ohm, two ohm, three ohm, ये सीरीज में कनेक्टेड है, इनका इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस निकालो। तो आर इक्विवेलेंट तो डायरेक्टली लिख देता हूँ यार मैं, one plus two plus three कितना होता है, सिक्स। ओके, अच्छा ये कोई सॉल्व करने वाली चीज़ है। सेकंड वाला देखते हैं। If the combination is connected to a battery of E M F twelve volt, अच्छा इस कॉम्बिनेशन को अब अपन एक बारह वोल्ट की बैटरी से कनेक्ट कर रहे हैं, ठीक है, इसका ई एम एफ है बारह वोल्ट, कहाँ गया, हाँ। Obtain the potential drop across each resistor, her register का पोटेंशियल ड्रॉप चाहिए, ठीक है। तो पोटेंशियल ड्रॉप कैसे मिलता है किसी रजिस्टर पर, जितना करंट वहाँ से गुजर रहा है उस करंट में वो रेजिस्टेंस मल्टीप्लाई कर दो तो उसका पोटेंशियल ड्रॉप मिल जाएगा। यहाँ जितना करंट जा रहा है इसके साथ टू मल्टीप्लाई कर दो, इसका पोटेंशियल ड्रॉप। अब देखो तीनों सीरीज में तो तीनों से करंट तो सेम ही जाएगा, है ना, तो मान लो वो आई है, क्लियर है। अब वो आई कैसे निकालेंगे, मैंने आपको पहले ही बताया, जब आपको आई निकालना है, ईएमएफ दिया है तो आप क्या करोगे, EMF divide by total resistance से ही आई निकालोगे, ठीक है। तो आपको आई मिलेगा कैसे, ईएमएफ अपॉन आर इक्विवेलेंट से, ठीक है। ईएमएफ कितना आपके सेल का, बारह वोल्ट, और ओवरऑल रेजिस्टेंस आर इक्विवेलेंट कितना है, सिक्स ओम, कितना आया, टू एम्पियर आ गया, ठीक है। करंट मिल गया टू एम्पियर, बराबर है। तो यहाँ पर जो पोटेंशियल ड्रॉप मिलेगा आपको we one बोल दो रेजिस्टेंस वन में, है ना, तो वो कितना आएगा, आई इंटू are से मिलता है ना, तो आई इंटू आर वन, यानी कि आई कितना है टू इंटू वो कितना है वन, तो कितना आएगा दो वोल्ट। फिर we to यानी कि यहाँ का पोटेंशियल ड्रॉप, तो करंट इंटू are to, तो करंट कितना है टू एम्पियर और are to कितना है आपका, कहाँ है भाई, यही तो है टू, तो आएगा कितना फोर वोल्ट। और we three कितना है आपका, आई इंटू आर थ्री, तो टू इंटू कितना है थ्री, तो सिक्स वोल्ट, ठीक है, बराबर है ना। क्वेश्चन पढ़ा आपने, क्या बोला था, the combination is connected to a battery of EMF twelve volt and negligible internal resistance. Cell का अपना कोई इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं था, ठीक है। अगर सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस नहीं था मतलब सेल में कोई भी पोटेंशियल ड्रॉप नहीं होगा। जितना ईएमएफ यहां से सेल सप्लाई करेगा वही पूरा का पूरा पूरे सर्किट में बटेगा, ठीक है। तो देखो इसका I R कितना आया आपका दो, इसका कितना आया चार, इसका कितना आया छह, सबको प्लस करो तो कितना आता है बारह आता है, है ना। अगर यहां पर इंटरनल रेजिस्टेंस भी आता सर्किट का, ठीक है, तो क्या होता, ये सब मिलाकर बारह नहीं खा जाते, ठीक है, ये लोग कुछ कम खाते क्योंकि कुछ तो यहाँ पर सेल का इंटरनल रेजिस्टेंस खा जाता पोटेंशियल, ठीक है, तो उस हिसाब से इनका टोटल बारह नहीं आता, लेकिन यहाँ पर इंटरनल रेजिस्टेंस सेल का नेग्लिजिबल है, यानी वो है ही नहीं, तो पूरा का पूरा इन लोगों ने खाया, ठीक है। चलिए अगले क्वेश्चन पे, चलो मिटा दें इसको। क्वेश्चन नंबर फोर में क्या बोल रहा है, फोर नहीं, 3.4 है ना भाई, 3.4 लिखो। Three resistors 2 ohm, 4 ohm and 5 ohm are combined in parallel. अच्छा, पिछली बार सीरीज में कंबाइंड किया था, इस बार पैरेलल में कंबाइन कर दिया भाई। भाई इनकी मर्जी है, जो चाहे करवा दें, अपन को तो करना पड़ेगा। 3 ओम, 4 ओम और 5 ओम, यही है ना? नहीं रे, 2 4 5 है। 2 ohms, 4 ohms, 5 ohms, okay. Combined in parallel, what is the total resistance of the combination? तो आर इक्विवेलेंट निकालो भाई सबसे पहले तो। तो 1 by R equivalent is 1 by two plus 1 by four plus 1 by five, है ना। ये दोनों मल्टीप्लाई कर देता हूँ यहाँ, पाँच चौका बीस, क्या बोलते हो, ऐसे ही पहाड़ा पड़ता है भैया। फिर यहाँ पर इसको छोड़ के दोनों यानी कि फाइव टू ज़ार टेन प्लस इसको छोड़ के दोनों यानी four to ज़ार एट, एंड पूरा ओवरऑल नीचे five four are twenty and twenty two are forty. So this will be about 30 plus 8, 38 by 40, and you can write it as 19 by 20, right? Two nineteens are and two twenties are, but this is 1 by R equivalent, so R equivalent will be 20 by 19 ohm. इस सर्किट का ओवरऑल रेजिस्टेंस आया। फिर क्या बोला है, if the combination is connected to a battery of 20 volt and negligible internal resistance, determine the current through each resistor and total current drawn from the battery. इस कॉम्बिनेशन को हमने कनेक्ट कर दिया किससे, एक कहाँ गई, कहाँ गई, कितने वोल्ट, 20 वोल्ट की बैटरी से, राइट, 3.4, ओके, 20 वोल्ट बैटरी से मैंने इसको कनेक्ट कर दिया, जिसका इंटरनल रेजिस्टेंस ना के बराबर, यानी इस बार भी इंटरनल रेजिस्टेंस कैलकुलेशन में नहीं आएगा, ठीक है। करंट बोला है हर ब्रांच का करंट निकालो और पूरे सर्किट का टोटल करंट भी निकालो। यार ये भी कोई बात हुई, चलो निकाल लेते हैं। तो कैसे निकालेंगे हम हर सर्किट का करंट? देखो अगर सीरीज में दिया था तो सीरीज में अपन को पहले से, अ, क्या दे दिया, करंट दे दिया था और पोटेंशियल ड्रॉप निकालने के लिए बोला था, तो I R I R I R से मिल जाता है, राइट। जब पैरेलल में है तो वहां पर अपन को करंट फाइंड करने के लिए दिया है, मतलब अपन को वोल्टेज दिया हुआ है डायरेक्टली। अच्छा इसका लिखा नहीं मैंने ना, कितना था यार ये मैं फिर भूल गया मैं, 20 वोल्ट था, कितना था, हाँ 20 वोल्ट था, ओके ये 20 वोल्ट है। तो देखो इसके साथ ये पैरेलल में है ना सारे, तो यहाँ भी 20 वोल्ट मिलेगा, यहाँ भी 20 वोल्ट मिलेगा, यहाँ भी 20 वोल्ट मिलेगा। ये बात तो सही है ना, पैरेलल में पोटेंशियल डिफरेंस सेम आता है, है ना। तो 20-20 वोल्ट हर जगह मिलेगा, ठीक है भैया, अच्छा अच्छी बात है। तो करंट मान लो यहाँ से निकला था I value का, ये टोटल करंट, वो यहाँ तीन पार्ट्स में बटा ना, यहाँ पे गया मान लो ये I one, इसमें गया मान लो आई टू और इसमें गया मान लो I three.
है ना। अच्छा, तो I one are one है आपका कितना, 20, ठीक है। वैसे ही आपका आई टू are to भी है 20, और वैसे ही आपका I three are three भी है 20, है ना। तो यहाँ से आपको I one मिलेगा बीस बाई आर वन, यानी कि ट्वेंटी बाई आर वन कितना है आपका 2, तो कितना आएगा भाई 10 एम्पियर। ग्रेट। I to मिलेगा आपको ट्वेंटी बाई are to से, सो ट्वेंटी बाई are to कितना है आपका 4 ओम है, तो मिलेगा कितना 5 एम्पियर, ठीक है। और यहाँ से आपको I three मिल जाएगा कैसे, ट्वेंटी बाई आर थ्री से, so twenty by R three कितना है 5, तो 4 एम्पियर, ठीक है। तो देखो एक में 10 एम्पियर, एक में 5 एम्पियर, एक में 4 एम्पियर, टोटल कितना एम्पियर आ रहा है, ten plus fifteen plus four, nineteen ampere आ रहा है। इस तरह से मैं जोड़ूं तो मेरा नेट करंट आ रहा है 19 एम्पियर। हालाँकि ये फाइनल आंसर आ गया है मेरा, लेकिन मैं इसको चेक करना चाहता हूं कि मेरा सही आया है कि नहीं आया है, तो मैं कैसे चेक करूंगा। तो भाई सेल ने ईएमएफ दिया 20 वोल्ट का, ठीक है। अब उसको अगर आप इक्विवेलेंट रेजिस्टेंस से डिवाइड करो तो आपको नेट करंट मिलना चाहिए ये वाला, ठीक है। कैसे, अरे इसको आप कैसे लिख सकते हो, इसको ओवरऑल सर्किट को अपन ऐसे बना सकते हैं ना भाई, ये एक करंट और ये सबको मिलाकर एक सिंगल रजिस्टर से लिख दूं तो वो हो गया मेरा आर इक्विवेलेंट, ठीक है। इसको मैं ऐसे रिप्लेस कर सकता हूं, तो ये आई मुझे कैसे मिलेगा, ई बाई आर इक्विवेलेंट से, है ना। तो मेरा नेट करंट यहाँ लिख लो थोड़ा, नेट करंट जो है मेरा ई बाई आर इक्विवेलेंट से मिलना चाहिए। ई कितना आया है मेरा, टोटल दिया था 20 वोल्ट, और मेरा आर इक्विवेलेंट अभी हम थोड़ी देर पहले निकालता था, कहाँ गया ये ट्वेंटी बाई नाइनटीन, तो नीचे 20 ऊपर 19, कट के कितना आया 19 एम्पियर आया। तो वैसे भी मेरा 19 एम्पियर नेट करंट आ रहा है, और इंडिविजुअल को जोड़ रहा हूँ तो भी मेरा 19 एम्पियर आ रहा है, मतलब मैंने सही किया हुआ है, ठीक है। तो ये तो आप ऐसे भी डायरेक्टली निकाल सकते थे नेट करंट, ठीक है, ऐसे इंडिविजुअल करंट और नेट करंट ओवरऑल से निकाल सकते थे, या फिर चाहे तो सबको जोड़ देते तो भी एक ही बात हुआ, ठीक है। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे, ठीक है, मिटा देते हैं इसको। क्वेश्चन नंबर 5 है, 3.5 है। At room temperature 27 degree Celsius the resistance of a heating element is 100 ohm. Room temperature पर एक हीटिंग एलिमेंट का रेजिस्टेंस है 100 ओम, ओके, मतलब टेम्परेचर टी वन है उसका कितना 27 डिग्री सेल्सियस पर रेजिस्टेंस है 100 ओम। फिर बोला है what is the temperature of the element if the resistance is found to be 117 ohm. जब उसका रेजिस्टेंस 117 ओम हो जाएगा उस वक्त उसका टेम्परेचर पता करो।
कहाँ गया, हाँ, given that the temperature coefficient of the material of the resistor is 1.7 into ten raised to power minus 4 per degree Celsius. Alpha दिया हुआ है हमको कितना, 1.70 into ten raised to power minus 4 per degree Celsius. Okay, तो चलो शुरू करते हैं भाई। मैंने आपको याद हो थियरी करवाते टाइम ये फॉर्मूला डिस्कस किया था कि एक्चुअली में फॉर्मूला तो ऐसा कुछ था, 1 plus alpha T minus T naught. फिर मैंने आपको भी बताया था कि उसको अपन ये भी लिख सकते हैं, मैंने कन्वर्ट करके दिया था आपको, ठीक है। अच्छा, तो वही लिख देता हूँ मैं, R equals to R naught 1 plus alpha T minus T naught, ठीक है। अगर आप इसको are to बोल दो तो इसको आर वन बोल दोगे, तो वैसे ही ये 2 हो जाएगा और ये 1 हो जाएगा, कोई प्रॉब्लम तो नहीं है ना। मैंने ऐसा लिख दिया है, किसी को कोई तकलीफ है आप ऐसे फॉर्मूला याद कर लो, कोई प्रॉब्लम नहीं है, ठीक है। वो नॉट क्यों लगाए थे पता है, इनिशियल के लिए, ठीक है। तो यहाँ टी वन इनिशियल टेम्परेचर है, आर वन इनिशियल रेजिस्टेंस है, तो नॉट की जगह पे 1 लगा दिया मैंने, ठीक है, कोई प्रॉब्लम नहीं है ना। अच्छा, यहाँ से अपन ना, आ, अगर आपको ये थोड़ा सा अजीब लग रहा हो तो इसको एक फॉर्मूले में और कन्वर्ट कर लेते हैं अपन। देखो क्या करेंगे अपन, ये आर वन को अंदर मल्टीप्लाई कर देते हैं, तो ये R one plus R one alpha T two minus T one, that is R two. ये ले आओ यहाँ माइनस कर दो तो R two minus R one equals to हो जाएगा R one alpha T two minus T one, ठीक है। अब देखो ये, आ, नीचे ले आओ अगर, तो क्या हो जाएगा R two minus R one upon alpha, sorry upon R one alpha equals to T two minus T one, ये लिख सकते हो। या चाहो तो ये T two minus T one को अगर यहाँ ले आओ तो यहाँ पर अल्फा लिख सकते हो। अगर आपको अल्फा फाइंड करना है तो डायरेक्टली ये फॉर्मूला यूज़ करो। ये आया कहाँ से, यहीं से आया। तो कुछ कुछ बुक्स में ना बच्चों ऐसे फॉर्मूला लिख के सॉल्व करते हैं, तो बच्चे कंफ्यूज ना हो जाना कि ये क्या है भाई, इसी में से बनाया हुआ, कोई अनोखा नहीं है, ठीक है। वैसे कुछ लोगों को ये अच्छा लगता है कि यार ये सिंपल है, है ना, इससे थोड़ा ईजी लगता है। कोई बात नहीं, तुमको ऐसे करना है करो, मेरे को तो ज़्यादा ईजी वाला लगता था, ठीक है, कोई बात नहीं। अब ये बना लिया तो यहीं से करेंगे अपन। अच्छा वैसे तो अपन को क्या चाहिए था, टेम्परेचर चाहिए था ना, टेम्परेचर को इधर रखो भाई, इधर रखो टेम्परेचर को, इधर लाओ अल्फा को, ठीक है, सॉल्व करते हैं चलो। तो T two minus T one equals to, ये है ना R two minus R one, what is R two, one one seven ohm है हमारा, minus R one, R one कितना आपका हंड्रेड है, whole by R one alpha, R one फिर से वही हंड्रेड, और भाई आपका अल्फा कितना है, अल्फा ये रहा वन पॉइंट सेवन Into ten to the power minus four, ठीक है। अच्छा, तो यहाँ से T two minus T one की वैल्यू कितनी हो जाएगी, one one seven minus hundred कितना आएगा भाई, सेवनटीन आएगा। और ये कितना है, हंड्रेड है, और ये वन पॉइंट सेवन है ना, मैं इसको भी सेवनटीन कर दूँ तो ऊपर एक टेन कर देता हूँ मैं, और ये ten to power minus four है ना नीचे, इसको मैं ऊपर ले लेता हूँ, ten to power plus four हो जाएगा। ये सत्रह और ये सत्रह कट जाएगा, ये एक जीरो और ये एक जीरो कट जाएगा, और एक दस इसको उड़ाएगा तो ten to power three बचेगा, यानी कि बचेगा one thousand T two minus T one. तो आपका टी टू कितना हो जाएगा, one thousand plus T one, यानी कि वन थाउजेंड में टी वन प्लस करोगे, टी वन कितना है आपका ट्वेंटी सेवन, तो ये आपने ट्वेंटी सेवन ऐड कर दिया, तो आपका फाइनल टेम्परेचर आया एक हज़ार सत्ताईस डिग्री सेल्सियस। तो यानी कि जिस एलिमेंट का सत्ताईस डिग्री सेल्सियस पर रेजिस्टेंस हंड्रेड ओम था, उसका रेजिस्टेंस सिर्फ, ठीक है, सिर्फ सत्रह ओम चेंज किया आपने, हंड्रेड से सिर्फ वन हंड्रेड सेवनटीन ओम तक पहुंचे, उसके लिए टेम्परेचर में कितना चेंज आ गया भाई, हजार डिग्री सेल्सियस का चेंज आ गया, देख रहे हो, है ना। तो चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन थ्री पॉइंट सिक्स है, A negligibly small current is passed through a wire of length 15 meter and uniform cross section 6 into 10 raised to power minus 7 meter square and its resistance is measured to be 5 ohm. 5 ohm उसका रेजिस्टेंस निकल रहा है। What is the resistivity of the material at the temperature of the experiment? जिस टेम्परेचर पर एक्सपेरिमेंट किया था, तो टेम्परेचर में कोई वेरिएशन नहीं लिया है हमने, हमको डायरेक्टली क्या चाहिए, रेजिस्टिविटी चाहिए। आपको क्या क्या दिया हुआ है पहले डेटा लिख लो। आपको लेंथ ऑफ द वायर दिया है पंद्रह मीटर, फिर क्या दिया है आपको यूनिफॉर्म क्रॉस सेक्शन एरिया दिया, एरिया का आ, कितना दिया आपको six point six point zero into ten power minus seven, यानी six into ten to power minus seven metre square. Units का ध्यान रखना। And its resistance is measured to be five ohm, resistance भी दिया हुआ है आपको। आपको रेजिस्टिविटी निकालनी है, दिख रहा है कोई फॉर्मूला याद आ रहा है? अरे सिंपल सा फॉर्मूला है, R is rho L by A. तो यहां से रो मिल जाएगा आपको कैसे, आर ए बाई एल। कितना है आर, पाँच है, ए कितना है six into ten raise to power minus seven है, और एल कितना है भाई, कहाँ गया एल, पंद्रह है। आसानी से कट रहा है तो काट देता हूँ मैं भाई, डिफिकल्ट होता तो मैं छोड़ देता, तुम कर लेना अपने आप, मेरा मेथड बताना था मेरे को। अच्छा सही आ रहा है कि नहीं आंसर देख तो लो भैया कितना, अरे यार देखो बातों में ना मैं काट देता हूँ और भूल जाता हूँ। फिफ्टीन कहाँ है, चलो पाँच तिया दूनी ओके, तो two into ten raise to power minus seven, क्या आएगा यूनिट रेजिस्टिविटी का, ओम मीटर। ठीक है, और कुछ तो नहीं पूछा। What is the resistivity of the material the temperature of the experiment, बस इतना ही पूछा है। चलो तो अगले क्वेश्चन पे चलते हैं भाई। थ्री पॉइंट सेवन में सेवन ही है ना भाई, सिक्स तो कर लिया ना अपन ने, हाँ सेवन में। A silver wire has a resistance of 2.1 ohm at 27.5 degree Celsius and a resistance of 2.7 ohm at 100 degree Celsius. Determine the temperature coefficient of resistivity. इसका टेम्परेचर कोएफिशिएंट ऑफ रेजिस्टिविटी यानी कि अल्फा फाइंड करना है आपको। दो टेम्परेचर्स और दो रजिस्टर्स दिए हुए हैं, रेजिस्टेंसेस दिए हुए हैं, सॉरी। तो वैल्यूज लिख लेते हैं अपन, एक टी वन उस पर रेजिस्टेंस आर वन, एक टी टू उस पर रेजिस्टेंस are to. क्या क्या वैल्यूज है भाई लिख लो। चलो कितना है टी वन कहाँ गया भाई, 27.5 डिग्री सेल्सियस है, उस पर रेजिस्टेंस कितना है भाई 2.1 ओम है। फिर जब टेम्परेचर आपने 100 किया तब टेम्प, सॉरी रेजिस्टेंस कितना है 2.7 ओम। चलो भाई क्या करोगे, कौन सा फॉर्मूला लगा लोगे? अरे भाई वही तो फॉर्मूला लगाएंगे अपन, alpha is R two minus R one upon R one T two minus T one, है ना। तो देखो are to कितना है आपका 2.7 माइनस आर वन कितना है आपका 2.1, आर वन कितना है 2.1, T two minus T one, T two कितना है 100 और ये कितना है 27.5, 100 माइनस 27.5, तो 2.7 में से 2.1 गया बच्चों तो कितना आएगा 0.6 आएगा, यहाँ आएगा 2.1 और ये 100 माइनस 27.5 करेंगे तो मेरे ख्याल से आता है 72.5, है ना। इसको कर लेंगे अपन सॉल्व, आ जाएगा आंसर, ठीक है। ये मैं नहीं करा रहा यार, ये तो लंबा चौड़ा कैलकुलेशन है, ये तुम कर लेना, ठीक है। मेहनती बच्चे तुम, हार्ड वर्क, you are क्या बोलते हैं वो, फाइटर, फाइटर, you are fighter, कर लेना, ठीक है। चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। क्वेश्चन नंबर 3.8 है। यार पता है लंबे लंबे कैलकुलेशन अभी करने लगूंगा तो बच्चे बोर होंगे यार, ये भी कोई कराने वाली चीज़ है, कैलकुलेशन भी कोई कराने वाली चीज़ होती है, इसलिए बच्चे बोर होते हैं, छोड़ यार अभी क्या कैलकुलेशन करवाऊँ। चलो क्वेश्चन नंबर 3.8 देखते हैं। Heating element using nichrome connected to a 230 volt supply, आगे भी है, अरे इधर तक है, अच्छा। तो एक हीटिंग एलिमेंट है जिसको 230 वोल्ट सप्लाई से आपने कनेक्ट कर दिया है, 230 वोल्ट सप्लाई दिया है आपने इसको। Draws an initial current of 3.2 ampere, initial current कुछ बोला है यानी और भी करंट होगा, which settles after a few seconds to a steady value of 2.8 ampere. दो करंट दिया हुआ है, तो पहला जो इनिशियल करंट है मैं उसका नाम दे रहा हूं I one, उसकी वैल्यू दी है इन लोगों ने 3.2 एम्पियर और बोला है कि थोड़े देर बाद ये करंट स्टेडी वैल्यू पे सेटल हो जाता है एक फिक्स वैल्यू पे जाके, जिसकी वैल्यू कितनी है 2.8 एम्पियर। अब आगे चलते हैं, इसमें क्या दिया अब आगे के पार्ट में, What is the steady temperature of the heating element if the room temperature is 27 degree Celsius? Temperature coefficient of the resistance of nichrome averaged over the temperature range involved is alpha दिया हुआ है हमको 1.7 into ten raise to power minus four पर डिग्री सेल्सियस। अब बच्चों एक चीज नोटिस कर रहे हो, इसमें क्या दिया देखो, temperature coefficient of resistance of nichrome averaged over the temperature range involved. मतलब क्या होगा पता है, दो करंट भी दिया हुआ है। इनिशियली क्या होगा, एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर अपने सप्लाई चालू किया और करंट स्टार्ट हुआ, तब करंट था इतना, ठीक है। अब जब करंट बढ़ेगा ना तो टेम्परेचर बढ़ेगा वायर के अंदर, ठीक है, हीटिंग होगी ना रेजिस्टेंस में, अ, मतलब रेजिस्टेंस ऑफर करेगा वायर तो हीटिंग होगी। वैसे भी ये कॉइल आपका निक्रोम एलॉय है, एलॉयज हीटिंग के लिए यूज होते हैं, है ना। तो वहाँ पर टेम्परेचर बढ़ जाएगा उस एलिमेंट का, तो टेम्परेचर बढ़ता है तो रेजिस्टेंस क्या हो जाता है, बढ़ जाता है, हमने पढ़ा था। तो रेजिस्टेंस बढ़ जाएगा तो करंट क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। तो देखो करंट कम हो गया, है ना। अब एक पर्टिकुलर टेम्परेचर पर तक पहुंचेगा, ठीक है, हीट होते तो एक पर्टिकुलर टेम्परेचर तक पहुंचेगा और उसके बाद स्टेडी हो जाएगा करंट, इतना ही रहेगा, ठीक है। अच्छा, अब बोला है कि जो अल्फा है वो ओवरऑल पूरा स्टार्टिंग से लेके यहाँ तक टेम्परेचर वेरी होता है ना, तो अल्फा वेरी होता है, ठीक है, अल्फा जो है टेम्परेचर के साथ वेरी होता है। तो बोला है कि स्टार्टिंग से एंड तक एक एवरेज वैल्यू है अल्फा की, यही, ठीक है। तो आपको यही पूरा ओवरऑल अल्फा लेके चलना है, ठीक है। तो अब ये करंट से अपन क्या करेंगे, अच्छा फाइंड क्या करना है वो तो देखो, क्या फाइंड करना है भाई, what is the steady temperature of the heating element if the room temperature 27। तो स्टेडी टेम्परेचर मतलब बताया ना कि स्टार्टिंग में इतना था, फिर हीट बढ़ेगा, थोड़ा टेम्परेचर बढ़ेगा, फिर एक पर्टिकुलर वैल्यू तक पहुंचकर रुक जाएगा, स्टेडी वैल्यू हो जाएगी, उस टाइम करंट स्टेडी हो जाएगा। तो वो टेम्परेचर आपको पता करना है, मतलब आपको फाइनल टेम्परेचर पता करना है। और रूम टेम्परेचर दिया हुआ है, यानी आपको इनिशियल टेम्परेचर दिया हुआ है, कितना दिया, 27 दिया कि 27 के साथ और भी कुछ दिया हुआ है, पूरा डेटा से चेक कर लेना चाहिए, सिर्फ 27 दिया हुआ है, ओके। तो 27 डिग्री सेल्सियस, कई बार 27.1, 27.5 ऐसा भी दे दिया जाता है और हम 27 लेके कैलकुलेशन कर देते हैं क्योंकि हमको आदत होती है नॉर्मली, यही दिमाग में होता है कि रूम टेम्परेचर तो इतना ही है, है ना। कई बार खेलते हैं वो लोग डेटा में, ठीक है, तो देखना कंफ्यूज मत होना, ओके। तो ये बात आ गई। चलें शुरू करें क्या, कैसे शुरू करेंगे? अरे आप बताओ कैसे शुरू करेंगे। हमारे पास जो फॉर्मूला है बच्चों वो तो आर और रो के टर्म्स में है, यहाँ तो आई दे दिया हुआ है, तो बना सकते हैं क्या अपन? बल-, बिल्कुल बना सकते हैं भाई। अरे बैटरी थोड़ी ना 230 वोल्ट के बदले 240 या 25 देने लग जाएगी, अ, टेम्परेचर के हिसाब से, बैटरी तो अपना ही देगी वोल्टेज जो देना है उसको, है ना। तो देखो एक बार वी से ये सॉल्व करेंगे तो आर वन मिल जाएगा, और एक बार इस वी के साथ ये वाला सॉल्व करेंगे तो are to मिल जाएगा, है ना। टी वन और टी टू है ही अपने, सॉरी टी टू अपने को फाइंड करना है ना, टी वन है टी टू फाइंड करना है, इस, इसकी मदद से आर वन और इस इसकी मदद से are to मिल जाएगा, काम हो जाएगा क्या, बिल्कुल आसान है, है ना। तो अपन सबसे पहले निकालते हैं आर वन, तो आर वन क्या मिलेगा, we by I one से। वी कितना है आपका भाई 230, और आई वन कितना है आपका 3.2। इस बार मेरी मजबूरी है, मुझे करना पड़ेगा। इस बार मैं आपको मोटिवेट करके फाइटर बोल के जा नहीं सकता क्योंकि भाई आगे यूज़ करना है डेटा। चलो ठीक है, करते हैं, अब करना पड़ेगा तो करेंगे भाई। चलो इसका पॉइंट हटाएंगे, यहाँ हो जाएगा 10, ये हो गया 32, तो टू सिक्सटीन सार और टू, अ, कितने sir, two one sir two, two one sir two and two five sir ten, है ना, two one jar two, two one jar two, okay ठीक है। फिर से कट करते हैं इसको, टू एट आर तो टू फाइव आर टेन और फिफ्टीन, तो टू सेवन आर फोर्टीन और टेन, तो टू फाइव आर फिफ्टीन। अब ये एट से उड़ा, उड़ा देता हूँ मैं, तो एट सेवन आर फिफ्टी सिक्स, फिर बचता है फिफ्टीन, तो एट वंस आर एट, और फिर बचता है फिफ्टीन का आपने eight one are eight and seventy बचा, तो eight eights are sixty four, seven point one eight into ten है ना, तो आ रहा है आपका कितना सेवेंटी वन पॉइंट एट ओम्स, ठीक है। ये मिल गया आपको आर वन। अब अपन आर टू निकालेंगे तो आर टू मिलेगा अपन को वी बाई आई टू से, तो वी कितना है 230 और आई टू कितना है आपका 2.8, तो ये पॉइंट हटाए यहाँ पे 10। अब ये करते हैं अपन किस, इसको 4 से कर दूँ क्या सीधा, four seven are four five are twenty और थर्टी, तो four seven are twenty eight और ट्वेंटी, तो फोर फाइव आर ट्वेंटी। अच्छा अब सेवन से उड़ाते हैं इसको, तो सेवन एट्स आर फिफ्टी सिक्स, फिर फिफ्टीन बचा, तो सेवन टू आर फोर्टीन और टेन बचा, सेवन वन आर सेवन, तो ये हो जाएगा कितना आपका एटी टू पॉइंट वन ओम। मैं दो ही, एक ही डेसिमल प्लेस तक ले रहा हूँ, है ना। ओके, सारी चीज़ें मिल गई, अपन निकाल देते हैं इसको वैल्यूज। क्या चाहिए आपको, टी टू चाहिए, तो मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था क्या, T two minus T one is equals to R two minus R one upon R one into alpha. अरे अल्फा चाहिए था तो ये नीचे रख देते थे, तो अल्फा यहाँ ले आते थे। T two minus T one चाहिए तो अल्फा नीचे सेट कर दिया। अच्छा T two minus T one भी तो नीचे अपने को तो टी टू चाहिए, है ना, तो कैसे मिलेगा T two, T two equals to मिलेगा, ये वाली वैल्यू पहले सॉल्व करेंगे अपन, है ना, ये पूरी वैल्यू सॉल्व करेंगे और उसमें ये टी वन वहाँ जाके प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो ये वैल्यूज़ क्या क्या अपनी है, सारी वैल्यूज़ क्या आपके पास, कहाँ है भाई आर टू, आर टू ये रहा, आर वन ये रहा, फिर आर वन, फिर अल्फा ये रहा, ठीक है, और टी वन ट्वेंटी सेवन है ही, सब सॉल्व करके कर देना है, आ जाएगा आंसर। तो ये मैं आपके लिए छोड़ रहा हूँ। तो बस आज के लिए इतना ही। अ, बाकी जो पांच क्वेश्चन हैं एक्सरसाइज के वो थोड़े से बड़े हैं और इसके जस्ट बाद वाला जो है वो किरचॉफ्स लॉ पर बेस्ड है। तो मैं एक्चुअली डायग्राम ही देख लिया मैंने, तो मैं सोच रहा हूँ कि सिर्फ वही नहीं, उससे रिलेटेड और भी कुछ अच्छे अच्छे एग्जाम्पल्स मैं उसके साथ डिस्कस करूँगा, ठीक है, इसलिए मैं उसको इस वीडियो में नहीं कवर कर रहा हूँ। तो उन एग्जाम्पल्स को लेके अपन नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे, तब तक इत्तू सा कर लो wait. Till then tata bye bye, see you and जय हिंद।